नमस्कार आप देख रहे हैं ETS News मैं हूँ आपके साथ अशी सुदू रक्षा बंदन का तोहार है रक्षा बंदन के तोहार पर हम आपके लिए विशेश लेकर आए हैं इस दिन बहने अपने भाई की कलाई पर रक्षा बंदन के तोहार जो एक राखी बांथी है और आज जीवन उनको वचन बद करती है कि आज जीवन उनकी जो रक्षा करेगे भाई उसको लेकर है हम आज आपको बताएंगे कि रक्षा बंदन तोहार का क्या महतव है क्यों मनाया जाता है और इस दिन कौन से देवी देवता की पूजा महतव पूरन रहती है और कौन सा महुरत शुप माना जाता है इस रक्षा बंदन के लिए और ये भी बताएंगे कि जिस परकार इस वर कि कलाई पर राकी बांद सकती है उसको लेकर आज हमारे साथ हमारी स्क्रीन पर मौझूद है पंडित नीरच भार्दवाज उनसे हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कि रक्षा बंदन का तोहाद किस परकार माइने रखता है तो चलिए फिर करते हैं उनसे बाचित तो मारे अचीज जी आपका भी बहुत देनावाद आपके सबी दर्शकों को रक्षा बंदन की बहुत दोड़ बनाई है जी सबसे पहले मेरा आपसे यही स्वाल रेगा रक्षा बंदन का एक बहुती पुवित्तर तोहार माना जाता है जो एक भाई-बहन के रिष्ते को दर्शाता तो सबसे पहले में जाना जाहाँ को की रक्षा बंदन का तोहार है इसका महतर क्या रहता है आपसे साथ रक्षा बंधन अपने आप में बहुत बड़ा एक परव है यह दो शब्दों को मिला के बना है एक शब्द है रक्षा एक शब्द है बंधन जिसमें भाई को रक्षा बान करके बहन एक रक्षा के लिए प्रतिबद्ध है कि वो अपने भाई को एक रक्षा का बज़ दे रही है और बंधन में भाई बनते हैं कि मैं आजीवन आपकी रक्षा तनमंधन से करूँगा इन दोनों को मिलाकर के यह तोहार बना है जो कि अपने आप में को और बड़ा और विशेश प्रव है पंड़ी जी हर एक तोहार माईने रखता है भारत देश में भारत देश है हिंदु तव परधान देश माना जाता है महत तव आपने बता दिये लेकिन अगर बात करें क्यों मनाया क्यों जाता है रक्षा बनते इसके पीछे बहुत बड़ी कथाएं हमारे दगरमुद्व में लिखी गई है सबसे बड़ी कथा जो सरव पचलित है कि बरवामन भावान ने बली महराज से तीन पक्र जमीन मांगी थी और एक पर में उन्हें पुरा पताल नाप लिया तो बली महराज भावान विश्नु को पताल में ले गई तब नारज जी ने जाकर के लक्षमी जी से कहा कि आप अगर भावान को वापिस बैकूंट लाना चाती है तो महराज भावान बली को भावी बना ली जी तो बहन लक्षमी जी ने जाकर रक्षा बांदी और बली से वचन मांगा कि मैं वचन में अपना पती मांगती हूं तो अपने पती को लेकर के वाफिस को नहां वैकूंट में जाकर कि विश्नु जी को बिलाज मन किया तबी से अपरथा सरुपचित हुई है लोग मानना दाएं लुडियों इसको साथ पन्दी जी एक और जानना चाहूँआ कि जो लोग आपको स्क्रीन पर देख रहे हैं मैरे चैनल के मातन से तो जिस परकार आपने बताया कि क्यों मनाया जाता है और इसके पीछे काफी सारी और भी धारनाएं रहती है आपने गर्थों का जो है कि जान पटो रहा है आपको जादा नौलेज है और वही अगर मैं बता दू कि जिस परकार रक्षा बंदन का तोहार है या दिवाली रह तोहों से देवी देवता की फूजा मैंत पूर है और दख्षा के जो देवता है बहुआ नारायन है वह स्वेम कबच देने वाले हैं स्वेम नारायन रक्षा करने वाले हैं तो इस परव के उपर आठ सिरन जीवी जो शास्च्टरों में बताये हैं अश्वतामाः बंदर प्रफश्य विश्णा प्रफश्य राम चाह सप्ते ता चिरन जीविना और आठ्व में मारकंडे रिशिप यह आठो के आठो देवता एक बहन की रक्षा मानने पर ही भाई की रक्षा करते हैं तो भवान नारायन और आठ चिरन जीविश्ट इस पूजा के विशेश देवता मानने जाते हैं जी देवता आपने बताय की पूजा की जाती है और आठ देवता है जिनकी पूजा में तब दूनर रहती है और जिस परकार रक्षा बंदन का मौका है इस बार काफी तरह की जो तिथियां है वो देखने को सामने आ रही है कुछ लोग बता रहे हैं तर ग्र लगता है जब लोग एक तौहार को दो मना लेते हैं जबकी शास्त्रों में रोज ही तौहार है अगर हम 11 तारिक की बात करें तो 11 को भी रक्षावन्दन है बहुत समय बाद ऐसा है कि योग हडिद हुआ है कि मकर राशी की भद्रा है जब राशी मकर में भद्रा आती है तो व बड़ा प्रभाव है जिए लोग भद्रा को बहुत गहनता से सब्धन श्क्रमानते हैं इसलिए इस तोहर को लोग बारात तारिकों भी मना रहे हैं तो 11 को भी मानने हैं जिसमें से 11 तारिक के कुछ विशे समय हैं आपके मैं चानल के मातने से तर्श्कों को पताना चाहूं जिए 11 तारीक को एक अभी जीत मुड़त आएगा सुभे 11.50 से लेकर के 12.50 तक उसका समय है जिए 11 तारीक को जो भी वहने रक्षा बांदना चाहती हैं वह इस समय में बांद ले इसके बाद एक विजय मुद्ध आएगा जो बज़ के 30 मिनुद से लेकर के 3 बज़ के 20 सुनें शुब मूरत है अम्रित मूरत है रात को आठ बीस से लेकर के रात्री के दस बज़ के तीस मिनट तक बूर वर्ष रक्षा बन्दन का जो तहार होता है अपने आप में विशेश माना जाता है कि दो हजार बाइस का वर्ष है इस वर्ष किस तरह का विशेश है क्या कुछ विशेश है कि हर साल जो हर तौहार की विशेश आप ऊश्नों से अलंग्रित करता है जि इस बार रक्षाबनन आरहा है यह चतो दर्शी में आरहा है जाधा तिथी का जो पुर्णिमा काश्य है वो उदेव्यापनी होने से इसका प्रभाव बढ़ा है रक्षा बंदन की जो डूरेशन है जो तिथी का समय है वो बढ़ गया है इस कारण से जो भी तिथी पर बढ़ जाती है उसको शुब्दा ही माना जाता है तो निश्चेदी इस साल का रक्षा बंदन सब के लिए फल लाई हुआ चाहिए पुजा का कोई समय है यह पूजा का कोई निर्धारन कोई विधी की हर पर तरीके से बीध्य होती है इस बार कौन सी विधी है रक्षा बंदन बहुत समय दिन से त्योहार है आज कल गी विशेशकर मतायों क्या करती है बजार से रक्षा उडिती है घणी और थी और चाहिए और भी रेश्मी होना चाहिए सूती नहीं लेना है उसको जब भ 이렇게 कराई भाइपे बानते हैं तो वी वाइन्य हेन का दो Chickasus लेकर किए प्रपफ़ाव बढता है जब बहने उस रक्षा बंदम को बांती है एक रहा टराइक तो वह बहुत से कर्मों में लगे इसकी बहुत शास्त्रों में साथ भानियां बताई हैं कि जब भी रक्षा मंदम के लिए बहन जाए तो दोनों निराहारी होने चाहिए दोनों का अपरत रहना चाहिए जाकर के सरप्रथम भाई को लकडी के पाठे बेठाना चाहिए और प्रयास ये करें क केशर का तिलक को कैशर भी एंटिखंगस है कि केशर का तिलक चटी दरी पर लगा करके बेहन को भाई को पुरुब्यों मूब करके बठाना चाहिए तो रक्षा बंदन को बहुत संबेदन शीव बहुत पवितरता से मनाने का तोयार है जब रक्षा बहन बांती है तो मोन हो लो करके बांदे और मन ही मन ये नमद्धो बरी राज दानविंद्र महावला त्रेलत वामन वद्धिनामी रक्षे माचल माचला इस मंदर का जब करके बहुत के दाएं कलाई पर चाहिए को लैफ्ट भी बांदेती हैं राइट बांदे ऐसा नहीं इसके दी राइट कलाई ही और डाःा चाहिए और इसको और और शास्तर सम्यूत बात है कि रख्शा लेकर के सन्परथम जो भी आपके घर के पास नुज्य को या भाहां पर पुरवीज़ीर्द को रख्शा देना चाहिए और रक्षा को राखी दो भगवान की मुर्दी के नीछे भवान के च्रनों में रखना चाहिए और रामन देवता से एक साथ महामतुन जय करनेर बोल करके है आज कल सिर्फ एक मनुरंजन का परतीक बंकर रहे जाते हैं वगर इस दिन भी ऐसा कुछ होता है मनुरंजन के तौर पर मनाया जाता है अगर कोई साफधानिया पूरी तरीके से नहीं भाता है क्या इसके कोई दुष परिणाम भी देखने को मिलते हैं कि आज जो संसार के र प्रिवारा हमने जो शास्त्रों की विदियों का लंगन किया है उसका प्रपोग है इसलिए कोई भी चीच अगर वो विधी विधान से की जाए तो इसका फल है अगर मनमार्ची तरीके से करी जाए आज लोग पाटियां कर रहे हैं लक्षा मंदन पर शरापी रहे हैं भाई प्रेम का तुहार है इसको बड़ी शानिंता बड़ी मर्यादा और भूछ सुंदर साथी तरीके से साथी खानपान होना चाहिए साथी गुष्तर होने जाए नीला आकाला बूरा बढ़कीले रंग के वस्तर नहीं पहनने चाहिए साधारन शुद साथी गुष्तर पहन करके साथ यो भोजन करके जिस पर अब को मनाना चाहिए जिए अनधा इसके प्रभाव को प्रभाव हम लोग बेगी रहे हैं जिए पन्डी जी बहुत सारा ग्यान आपसे वटोरा आशा करते हैं कि जो हमारे दर्शिक हैं वो भी आपके ग्यान से सहमत होंगे गूँक्ते जिस पर कार आजकल का यो यूग चल रहा है आपने बदाए के रिश्ते ताह तार हो रहे हैं करें आजकल हमником अकबार की बात करें या ती वी चैनल्स की बात करें तो काफि सारी ऐसी कराइम की निउस आती है जाह पर भाई प्रश्टा है वो तार तार होता हुआ दिखाई देता है बाप और बेटी का रिष्टा है तो लोग कहीं न कहीं यह जो दुश्ट पर भाव है वो कहीं न कहीं देखने को आसपास मारे मिल रहे हैं तो मैं आप से अंतिम सवाल पूचिए वागी एक बार जो शुब मुहुरत ह देखने को आप दोबारा से फिरा मारे दर्श को रहे हैं कि कौन सा शुब मुहुरत रहने माले हैं तकी 11 तरीके 3 मुहुरत है अभी जीत मुहुरत है 11 सोबे का है 11 बचास से 12 तक इसके बाद में विजय मुहुरत आएगा 2-3 से लेकर के वो 3.5 तक का है इसके बाद में रात है आपको स्क्रीन पर देख रहे हैं को क्या मैसेज देना चाहते हुआ है जिए मैं सर्वत्रतम तो बदाए देना चाहता हूं यह बहुत उलाज का और भूत हरश का तोहार है जो भी भाई आपके रूट चुके हैं इसी भी कारणों से बहने नराज है और नराज नराज है सनवर्धन अरप्रकार का दायत तो जो एक पुरुष के लिए निर्धारित किया गया है तो समाज के भोतिवाद को छोड़ करके परिवारिक वाद को जान करके सबी भाईयों से भी अपील करूंगा कि वो इस रक्षा बंदन को अवश्य मनाए जहने भी इसको अवश्य मनाए किसी आशागिर साहब आपको हमिश्कार है अपना कीमती समय बाद सब्सक्राइब आपका भी अशीज जी आपको पूरी टीम का बहुत को सादूवाद आपको भी बहुत मंगलों में बढ़ानिया तश्का पनक के लिए दन्याबाद जी